दोस्तों, ज़्यादातर जो साइकोसोमैटिक इश्यूज होते हैं उसका कारण होता है anxiety, और इस घबराहट से हम इस तरह से अपने आप को परेशान कर लेते हैं और जो चीज़ें बहुत आसानी से ट्रीट की जा सकती है वो हमको जो बहुत ज़्यादा परेशान करने लगती है। अब हमको कई बार डर लगता है, कुछ phobias हमको महसूस होते हैं और या तो उनकी वजह है या बेवजह है। अगर वजह है तो वो दिमाग समझ सकता है, लेकिन अगर वो बेवजह है और दिमाग उसको आपको बचाने के लिए आपको बार-बार पसीना लेके आएगा, घबराहट पैदा करेगा, तो इनको हम एनएलपी के द्वारा समझकर और इनको बहुत आसानी से इनसे हम निजात पा सकते हैं। जैसे कई बार आपको मेट्रो में डर लगता है, Underpass या ओवरब्रिज पर जाने से डर लगता है, कई बार आपको किसी हाइट में डर लगता है। लिफ्ट बनाई तो गई है आपकी सुविधा के लिए, लेकिन लिफ्ट में बैठना आपको बहुत मुश्किल लगता है, पसीने आने लगते हैं। इसी तरह से किसी जानवर से, किसी लिजार्ड से इस तरह से हमको डर लगता है कि शायद ये हमारे जीवन में बहुत ही विकट समस्या आ गई। दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि फियर्स कोई भी हमारी लाइफ में आता है तो सबसे पहले एक चीज समझ लीजिए कि हमारी जो माइंड है इसकी एक बेसिक जरूरत यह है कि ये आपको सेफ और सुरक्षित देखना चाहता है। तो जब भी आप कभी हाइट पे जाते हैं तो माइंड कहता है कि आप गिर सकते हैं और गिर के आपके को नुकसान हो सकता है लाइफ का, इसलिए आपको अगर बहुत किसी हाइट से डर लगता है तो ये बिल्कुल जायज है, इसकी वजह है। लेकिन अगर मान लीजिए आप किसी छोटी सी हाइट पे खड़े हैं और वहां पे भी आपको डर लग रहा है, आप पांचवी मंजिल पे है, छठी मंजिल पे है, वहां पे भी आपको डर लग रहा है, जहां पर कोई, कोई वजह नहीं है, आप किसी जगह पे बैठे हैं और वहां पे अकेले हैं तो भी डर लग रहा है, तो अब आपको इसको माइंड को समझाने की जरूरत है। और ये क्या होता है कि हमारे एनएलपी में इस तरह की कुछ टेक्निक्स बनाई गई है कि जो आ-, उस सोच के द्वारा जो बॉडी में होता है उस बॉडी की उस इमोशंस को आप एक बार मूव कर दीजिए और ये चीजें बहुत ऐसे ठीक हो जाती है। मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, बहुत सारे क्लाइंट्स के साथ मैंने प्रैक्टिस किया है और इसके अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, सपोज आपको लिफ्ट में डर लगता है, तो अब हम ये पूछते हैं कि लिफ्ट में जब आप चलते हैं तो एग्जैक्टली होता क्या है? तो लोग बोलते हैं जी ऐसे लगता है कि यहां पे कुछ होने लगा। तो यहां पे जो होने लगा, हमने इसको एक सिंपल टेक्निक बनाई और जो मैं आपको आज सिखा रहा हूं। तो हम क्या करते हैं कि जहां होने लगा उस जगह पे आप एक एक कोई कलर उसको दे देते हैं हम, सपोज उसको हमने ग्रीन कलर दे दिया। अब ये जहां पर परेशानी होती है बॉडी में उसको ग्रीन कलर दे दिया। अब उनको पूछते हैं अच्छा किस जगह पे आप बहुत कंफर्टेबल महसूस करते हो जब आप लिफ्ट में जाते हैं, तो वो कहते हैं देखो जी यहां स्टमक की जगह है, यहां पे आई फील एब्सोल्युटली कंफर्टेबल। तो उसको हम कहते हैं ठीक है यहां पे भी एक कलर दे दो, तो सपोज उनको येलो दे दिया। अब ये स्पिनिंग एक्शन जो उनका बाहर था, जब भी इस तरह की परेशानी होगी तो स्पिन बाहर होता है। अब हम यहां पर क्या करते हैं कि उस येलो कलर को ऐसे स्पिन इन कराते हैं कि आप महसूस करिए, इमेजिन करिए कि उस येलो कलर को जो बहुत कंफर्टेबल है उसको आप ऐसे स्पिन करते जाइए, आंख बंद करके आप इसको हो सकता है 30 सेकेंड्स, 1 मिनट, 2 मिनट करें, क्योंकि जब तक ये येलो पूरी तरह से उस ग्रीन को बदल नहीं दे, और जैसे ही ये ग्रीन येलो में बदल जाएगा दोस्तों इतना चमत्कारिक रिजल्ट्स होंगे, आप देखेंगे कि आप पूरी तरह से कंफर्टेबल हो चुके हैं। फिर यही आंख बंद करके आप लिफ्ट में जाइए, बटन दबाइए, उसको बंद करिए और मेंटली 5-6 बार ऊपर नीचे आप गए, मेंटली नीचे ऊपर गए, और फिर आप देखेंगे कि वो जो आपका डर था अब वो यहां से टोटली रिलीज हो गया, क्योंकि वो था कहां? माइंड में था। अब गए कहां? माइंड में गए। निकला कहां? माइंड में से निकला। It is an amazing technique. तो ये जो हमारे, जो anxiety है इसकी बेसिक्स आप समझिए, doubts plus worry is equal to anxiety. जब आपको बहुत दिनों तक स्ट्रेस रहता है, किसी चीज के बारे में डाउट्स होने लगते हैं, बेवजह चिंताएं होने लगती हैं, तो ये स्ट्रेस हमको पता नहीं चलता, हम इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते और ये धीरे-धीरे हमारी anxiety में बदल जाता है और हमारी खुशहाल जीवन बहुत सारी कंफ्यूजन से भरने लगता है। इसको आप इग्नोर ना करें। इंटेलिजेंट लोग कई बार इसको इग्नोर करते हैं और ये इंटेलिजेंस के फिर लेने के देने पड़ जाते हैं। ठीक करना इसको बहुत आसान है। इसी के साथ कई बार हम मिक्स करते हैं fear और फोबिया को। जो एक जिसकी वजह है वो fear हो सकता है, लेकिन जैसे बे बेवजह है वो हमारा क्या हो सकता है कि उसकी हमको वजह वजह नहीं पता। लेकिन phobias में क्या होता है, कोई ऐसा इंसिडेंट होता है जो आपके साथ पहले कभी हुआ है और उसके साथ फिर आपका फोबिया। सपोज आपके पास कभी, जैसे मुझे एक लड़की ने बताया जब मैं पार्क में घूम रहा था, कहते जी मुझे गाय से बहुत डर लगता है। तो मैंने उनको पूछा कि आपको फर्स्ट टाइम कैसे कब डर लगा था? तो उन्होंने बताया कि मुझे गाय एक बार मारने दौड़ी थी और उसके बाद से मुझे फोबिया बैठ गया।
तो दोस्तों ये बहुत आसान है, मैं आपको समझाता हूं कि किस तरह से इस फोबिया को आप दूर कर सकते हैं। आप खुद भी कर सकते हैं। आंख बंद करके देखिए कि कैसे वो गाय आपकी तरफ आ रही है, ठीक है, आपने देखा, ये एक ट्रिगरिंग पॉइंट। अब देखिए कि वो गाय जहां आई थी उसको वापस भेजिए, उसको स्पिन आउट कर दीजिए, कहां पे खड़ी थी, कहां से वो शुरू की थी, उनको वापस भेज दीजिए। और आप अब देखिए कि वो गाय बहुत ही स्वीट और बहुत एक, एक लविंग प्राणी है और हमारी गौ माता है। तो उस तरह से उनको आप देखिए कि वो आपको हार्म नहीं करते हैं और जो भी एक्शन आपके साथ हुआ है उसको आप रिवर्स कर दीजिए, रिवर्स कर दीजिए। और आंख बंद करके पांच छह बार मैंने उनको कराई और उनका ये फोबिया ऐसे गायब हो जाता है। देखिए ये बहुत अच्छी एक्सरसाइजेज हैं, इनको आप ये समझ लीजिए कि लाइफ में अगर आ गई हैं तो कृपया करके इनको इग्नोर ना करें, क्योंकि इनका निदान बहुत सिंपल है और आसान है। दोस्तों, life will change and never be same again.